नमस्कार, त्रिपुरा में बड़ा उलटफेर हो चुका है। वोटिंग के ठीक पहले जो सियासी खेला हुआ है ओपिनियन पोल के हिसाब से यहां खलबली देखने को मिल रही है और यहां पर अगर बात की जाए साठ सीटों पर बड़ा उलटफेर देखने को मिल रहा है। और ऐसे में दो हज़ार तेईस जीत की शुरुआत किसकी जीत के साथ होगी? क्या बीजेपी का कमल यहां बरकरार रहेगा या फिर कांग्रेस सी पी एम की वापसी होने वाली है? क्योंकि कांग्रेस सी पी एम यहां पर अब गठबंधन में चुनावी मैदान में है। तो इससे पहले आपको बता दें कि त्रिपुरा को लेकर जो सटीक सर्वे यहां पर आपके द्वारा जो किया गया था, इसके अलावा और यहां पर बड़े ओपिनियन पोल सामने आ रहा है। इसमें अगर बात की जाए तो आपकी राय के हिसाब से चार हज़ार वोट इस सर्वे में किए गए थे, जो आपके कमेंट बॉक्स के आधार पर सर्वे निकाला है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो बड़ी एजेंसी के ओपिनियन पोल भी सामने आ रहे हैं, क्योंकि त्रिपुरा में बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत लगा दी है। और ऐसे में वोटिंग के ठीक पहले का जो सर्वे है उस हिसाब से त्रिपुरा में किसकी बनने वाली है सरकार, क्योंकि इस चुनाव के नतीजे दो हज़ार चौबीस के लिए सेमीफाइनल की तरह देखे जा रहे हैं और दो हज़ार तेईस की जीत का परचम में किसके साथ होने जा रहा है? क्या कांग्रेस सी पी एम गठबंधन जीतेगा या बीजेपी कमल खिलेगा? क्योंकि बीजेपी की तरफ से दावा किया जा रहा है कि यहां पर डबल इंजन की सरकार एक बार फिर से विकास की रफ्तार की ओर बढ़ेगी, लेकिन सी पी एम कांग्रेस गठबंधन ने और यहां पर टिपरा मोथा के चुनावी मैदान में उतरने से मामला त्रिकोणीय दिखाई दे रहा है। और ऐसे में यहां का क्या सियासी हलचल है, आखिर वोटर किसके साथ जाने वाले हैं, सोलह फरवरी को क्या कुछ होगा, त्रिपुरा में फिर परिवर्तन या खिलने वाला है कमल, इसको लेकर सटीक और महत्वपूर्ण विश्लेषण सामने आ चुके हैं। और अब क्या यहां का आंकड़ा है, क्योंकि काफी हलचल हुई है और अब वोटिंग का वक्त है और ऐसे में क्या कुछ आंकड़ा जा सकता है। दो हज़ार तेरह में अगर बात की जाए तो कांग्रेस को दस सीटें, लेकिन बीजेपी जीरो सीट थी और सी पी एम अड़तालीस सीट, लेकिन मामला कैसे पलटा है। दो हज़ार अठारह में कांग्रेस जीरो सीट हो गई और बीजेपी यहां पर छत्तीस सीटों पर पहुंच गई, सी पी एम सोलह सीट पर आ गई अड़तालीस से घटकर, I P F T party ने आठ सीट पर जीत हासिल की। बीजेपी का वोट शेयर भी बढ़ा और सीटें भी बढ़ी, तैंतालीस परसेंट वोट शेयर, सबसे बड़ी पार्टी यहां पर त्रिपुरा में बीजेपी उभर कर आई और इसी दम पर दावा कर रही कि एक बार फिर से बीजेपी यहां पर जीतने वाली है। लेकिन त्रिपुरा में कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि अचानक से एक नई पार्टी यहां की एक बड़ी पार्टी बनती है। तो त्रिपुरा को लेकर टिपरा मोथा ये दावा कर रही है कि वो एक बड़ी पार्टी बनेगी। त्रिपुरा को लेकर जो ओपिनियन पोल है उसमें खोवई जिले की छह सीटों में से बीजेपी और I P F T party गठबंधन को करीब चार सीटें जा सकती हैं, सी पी एम कांग्रेस गठबंधन को दो सीटें और टिपरा यहां पर खाता खोलती नजर नहीं आ रही है। गोमती जिले की सात सीटों में से बीजेपी को गठबंधन को दो सीटें, जबकि यहां पर सी पी एम कांग्रेस गठबंधन को करीब चार सीटें, टिपरा को यहां पर एक सीट मिल सकती है। धलाई जिले की छह सीटों में बात की जाए तो यहां पर I P F T party और बीजेपी गठबंधन को तीन सीटें, तीन सीटें ही यहां पर सी पी एम कांग्रेस गठबंधन को और टिपरा को जीरो सीट मिल सकती है। उत्तरी त्रिपुरा की सात सीटों में से I P F T party और बी जे पी गठबंधन को सबसे ज्यादा चार सीटें, जबकि सी पी एम कांग्रेस गठबंधन को तीन सीटें, त्रिपुरा को यहां पर जीरो सीट मिल सकती है। पश्चिम त्रिपुरा की जहां पर चौदह सीटें आती हैं और यहां पर बी जे पी को जबरदस्त फायदा हो रहा है। यहां पर दस सीटें बी जे पी गठबंधन को, तीन सीटें कांग्रेस सी पी एम गठबंधन को और त्रिपुरा को एक सीट की संभावना दिखाई दे रही है। ऊनाकोटी जिले की चार सीटों में से बी जे पी और I P F T party गठबंधन को एक सीट और दो सीट यहां पर सी पी एम कांग्रेस गठबंधन को एक सीट त्रिपुरा के पक्ष में जा सकती है। सिपाही जिला की नौ सीटों में बात की जाए तो यहां पर सबसे ज्यादा बी जे पी गठबंधन को पांच सीटें मिल सकती हैं और यहां अगर बात की जाए सी पी एम कांग्रेस गठबंधन को करीब तीन सीटें, एक सीट त्रिपुरा को जा सकती है, जो अनुमान ओपिनियन पोल के हिसाब से लगाया जा रहा है। दक्षिण त्रिपुरा की सात सीटों में से I P F T party को करीब पांच सीटें, सी पी एम कांग्रेस गठबंधन को दो सीटें, त्रिपुरा को यहां पर जीरो सीट जा सकती है। इस तरह से अगर बात की जाए तो इससे पहले आपसे जो यहां पर कमेंट बॉक्स पर राय पूछी गई थी कि त्रिपुरा विधानसभा चुनाव दो हज़ार तेईस कौन जीत सकता है, सर्वे के हिसाब से आपने करीब चार हज़ार वोट इसमें शामिल किए गए थे और उस हिसाब से यहां पर चौवन परसेंट चांस यहां पर बी जे पी के जो दिखाई दे रहे हैं, चौवन परसेंट लोगों ने माना है। इन चार हज़ार वोटों की जो यहां पर सर्वे रहा है उसमें चौवन परसेंट लोग मानने के बी जे पी I P F T party गठबंधन जो है एक बार फिर से यहां पर जीत की तरफ बढ़ रहा है। दो हज़ार तेईस में त्रिपुरा में बी जे पी कमल खिला सकती है, जबकि कांग्रेस सी पी एम गठबंधन को करीब बयालीस परसेंट लोग मान रहे हैं कि यहां पर त्रिपुरा में वो जीत दर्ज कर सकते हैं, जो आपकी राय के हिसाब से यहां पर सर्वे किया गया है। जबकि टिपरा मोथा को तीन परसेंट लोग मान रहे हैं कि यहां पर वो उभर सकते हैं, त्रिपुरा में वो सरकार बना सकते हैं। इस तरह से आपकी राय और आपके कमेंट के आधार पर जो सर्वे है उसमें बी जे पी काफी आगे दिखाई दे रही है, करीब दस से बारह परसेंट वोट शेयर का अंतर यहां पर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा जो opinion poll, latest opinion poll है उस हिसाब से जो यहां पर अनुमान लगाया जा रहा है उसमें बी जे पी को करीब तीस से पैंतीस सीटें मिल सकती हैं। यानी आज विधानसभा चुनाव तो साठ सीटों में से बी जे पी तीस से पैंतीस सीटें मिल सकती हैं, कांग्रेस सी पी एम गठबंधन को करीब अठारह से बाईस सीट मिल सकती है जो ओपिनियन पोल सामने आ रहा है। जबकि टिपरा को चार से छह सीटें मिल सकती हैं, यानी कि बात की जाए तो दो सीटें, जीरो से दो सीटें अन्य के पक्ष में भी जा सकते हैं। इस तरह से ओपिनियन पोल और आपके सर्वे के हिसाब से त्रिपुरा में बी जे पी आगे दिखाई दे रही है। लेकिन आपको बता दें ये चुनावी आंकड़े चुनावी अनुमान है। सोलह फरवरी को जनता तय करेगी त्रिपुरा में किसकी बनने वाली है सरकार और इसके रिजल्ट दो मार्च को आ जाएंगे। इसके अलग अलग बात की जाए तो मेघालय और नागालैंड में यहां पर छब्बीस फरवरी को विधानसभा चुनाव होने हैं, तो इसको लेकर भी बहुत जल्द आपको इसी तरह के सटीक और महत्वपूर्ण विश्लेषण देने वाले हैं। तो आपको क्या लगता है इन राज्यों पर कहां किसकी सरकार बन सकती है, त्रिपुरा में किसकी सरकार बनेगी, क्या बी जे पी की जो सरकार है वो बरकरार रहेगी या सी पी एम कांग्रेस गठबंधन की वापसी होगी, टिपरा को कितनी सीटें मिल सकती हैं, क्या टिपरा मोथा यहां पर किंग मेकर की भूमिका में आ सकता है, यह काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आपको अपने राय बॉक्स जरूर रखने हैं। त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में किसकी बनेगी सरकार, इसको लेकर बहुत जल्द आपको नए आंकड़े देने वाले हैं। तो दोस्तों मिलते हैं सटीक और महत्वपूर्ण विश्लेषण के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।